हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम Class 4th के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के Week 9 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। आपकी ये वर्कशीट 15 मार्च 2022 के लिए है, जिसकी थीम है फैमिली। यहाँ पर सभी अपना नाम लिखेंगे। टॉपिक है चित्र पहेली। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र 2 में कुछ गलतियां हो गई हैं। आप किन्हीं तीन गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो यहाँ पर देखेंगे यह है चित्र 1 और यह है चित्र 2। तो बच्चों यहाँ पर कौन-कौन सी गलतियाँ हैं? तो चित्र 1 में जो है यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर कोई कॉर्नर नहीं है, जबकि यहाँ पर जो है एक कॉर्नर बनाया गया है, तो एक गलती यहाँ पर है। अब उसके बाद बच्चों देखेंगे यहाँ पर बच्चों ये जो व्यक्ति खड़ा है इसके पास में यहाँ पर ये एक कॉर्नर बना हुआ है, लेकिन इस चित्र में कोई कॉर्नर नहीं है। तो बच्चों यहाँ पर दूसरी गलती है। अब बच्चों यहाँ देखेंगे दूरबीन का चित्र है, तो इसमें जो है ब्राउन कलर है, यानी कि ब्लैक कलर नहीं है, और यहाँ पर ये काला रंग है, तो यहाँ पर ये तीसरी गलती है। तो इस तरीके से बच्चों यहाँ पर आप गलतियों को फाइंड आउट करेंगे और उन्हें मार्क करेंगे। अब नेक्स्ट है सबसे लंबा कौन। यस की अध्यापिका ने कक्षा के सभी बच्चों को गणित का एक परियोजना कार्य दिया है। इस परियोजना में बच्चों को अपने परिवार के सभी सदस्यों की लंबाई की एक तालिका बनानी थी तथा उससे संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर देने थे। यश ने अपनी तालिका कुछ इस प्रकार बनाई। नाम यानी कि रिश्ता क्या है, नाम के साथ लंबाई। फर्स्ट है पिता, जिनकी लंबाई है 174 सेंटीमीटर, माँ की लंबाई है 165 सेंटीमीटर, दादी माँ 163 सेंटीमीटर, एकता 155 सेंटीमीटर, यश 136 सेंटीमीटर, ईशान 84 सेंटीमीटर। अब यश की तालिका को देखकर बताइए यश के परिवार में सबसे लंबा कौन है? तो सबसे लंबा कौन है? पिताजी हैं, क्योंकि पिताजी की लंबाई कितनी है? 174 सेंटीमीटर, जो कि सभी में ज़्यादा है। यश की माँ और पिता की लंबाई में कितना अंतर है? तो माँ की लंबाई है 165 और पिता की लंबाई है 174। तो जब हम 174 से 165 को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? तो यहाँ से हमने बोरो लिया, 14 में से हमने 5 घटाए, कितने बचे? 9। यहाँ पर कितने रह गए? 6। 6 से हमने 6 घटाया 0, यहाँ 1 में से 1 0, तो कितना आंसर आया? 9। यानी कि माँ और पिता की लंबाई में 9 सेंटीमीटर का अंतर है। नेक्स्ट है, क्या यश के परिवार में किसी सदस्य की लंबाई 1 मीटर से कम है? यदि है तो किसकी? तो किसकी है?
एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? सौ सेंटीमीटर। ईशान की लंबाई कितनी है? चौरासी सेंटीमीटर, जो कि एक मीटर से कम है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम ईशान। नेक्स्ट है, आप भी अपने परिवार के सभी सदस्यों की लंबाई की तालिका बनाइए तथा बताइए। आपके परिवार में सबसे लंबा कौन है? तो बच्चों, आप अपने परिवार में सभी की लंबाई नापेंगे और जिसकी लंबाई सबसे ज़्यादा होगी आप उसका नाम लिखेंगे। इट मीन्स उस रिश्ते का नाम लिखेंगे। जैसे कि मेरे परिवार में है पिताजी। आपके परिवार में सबसे छोटा कौन है? तो बच्चों, आप पता लगाएंगे कि सबसे छोटा कौन है। तो जैसे कि मेरा छोटा भाई है सबसे छोटा। नेक्स्ट है, सबसे बड़े और सबसे छोटे की लंबाई में कितना अंतर है? तो पिताजी की लंबाई है 170 और छोटे भाई की लंबाई है 70, तो 170 से 70 को माइनस कर देंगे, कितना बचा? 100। यानी कि सबसे बड़े और सबसे छोटे की लंबाई में 100 सेंटीमीटर का अंतर है। नेक्स्ट है, आपको क्या लगता है जब आप कॉलेज जाओगे तब आपकी लंबाई कितनी होगी? आपको ऐसा क्यों लगता है? बच्चों, हमारी लंबाई एक उचित समय तक बढ़ती है, यानी कि एक उचित उम्र तक बढ़ती है, और कुछ गुण हमें अपनी माता से मिलते हैं और कुछ पिताजी से मिलते हैं। जैसे कि हमारे चेहरे की बनावट, हमारे शरीर के अंगों की, जैसे कि आँख, नाक, कान, इनकी बनावट, हमारे बालों का रंग, हमारी लंबाई, तो ये सभी जो हैं कुछ हमें माता से मिलते हैं गुण और कुछ हमें पिताजी से मिलते हैं। तो आप जो है अपने इस अनुभव के आधार पर पता करके लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण के रूप में आंसर है कि जब मैं कॉलेज जाऊंगा तब मेरी लंबाई 165 से 175 सेंटीमीटर के आसपास होगी। मुझे ऐसा इसलिए लगता है क्योंकि मेरे परिवार में सभी लंबे हैं। तो आप भी जो है इसे अनुमान लगाकर अपने अनुभव के अनुसार यहाँ पर लिखेंगे। तो इसी के साथ आपकी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वर्कशीट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.